हम लाते हैं टॉप न्यूज़, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ।
All those in favor of the motion may say aye. All those against it may say no. I, I think the noes have it. Consequently, 98
सियासी और कानूनी मंझधार में घिरी नून लीग सरकार को आज थोड़ा बहुत सुख का सांस नसीब हो ही गया। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम Spot Light. नाजरीन, इलेक्शन एक्ट 2017 की शिक 203 में बिल मुस्तरद हो गया। ये तरमीमी बिल पीपल्स पार्टी ने सेनेट सीनियर रहनुमा नवीद कमर ने आज कौमी असम्बली के धुआंधार इजलास में पेश किया था। इस शिक के बायस साबिक वज़ीर आज़म Nawaz Sharif सुप्रीम कोर्ट से नाअहल होने के बावजूद अपनी जमात की सदारत के लिए अहल हुए थे। नवीद कमर के साथ साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की बहन अजरा फजल ने भी इस बिल को पेश किया था।
ये ऐवान पॉलिसी मेकिंग ऐवान है, जो हमने डिक्टेटरशिप्स की आदत को आगे बढ़ाते हुए ये फैसला कर लिया है जो है वो कहीं और से डिक्टेट करेगी पॉलिसीज, और ये हाउस सिर्फ उसको फॉलो करेगा और उसको सिर्फ तब बुलाया जाएगा जब अपनी जान की जो है बचानी होगी। तो फिर ये सर इस तरह से हाउस, इस तरह से पार्लियामेंट आपकी बड़ी मुश्किल से बचती है। I recognise के the forces against democracy are very strong in this country, but we do not, we are not able to push them back by being casual about democracy.
लेकिन वफाकी वज़ीर कानून जाहिद हामिद ने इस तरमीम की मुखालफत करते हुए इस इल्ज़ाम को रद्द किया कि इस कानून का फ़ायदा फ़र्द वाहिद के लिए। हामिद ने कहा कि 17 नवंबर 2014 में पार्लिमानी कमेटी की इजलास था जिसमें इस सेक्शन की जो तरमीम की वो बात पूरी तरीके से हुई थी और इसके बाद सेनेट की पार्लिमानी कमेटी में भी इस पर बात हुई और पैम्फलेट्स भी शाया किए गए जो सबने देखे मगर किसी ने एतराज़ नहीं किया। याद रहे अप्रैल 2016 में मंजर आम पर आए थे जिसके तहत Nawaz Sharif और इनके ख़ानदान पर केस चले थे और चलते रहे हैं। याद रहे कि सारा शोर इस पर था कि जनरल मुशर्रफ दौर में पार्टीज ऑर्डर 2002 में शर्त थी कि नाअहल शख्स पार्टी की सदारत नहीं संभाल सकता। ये शर्त उस वक्त Nawaz Sharif और बेनज़ीर भुट्टो को बाहर रखने के लिए लगाई गई थी। इलेक्शन तरमीमी बिल 2017 2 अक्टूबर को भी असेंबली से पास हुआ था, जहां हुकूमत को एक सौ बहत्तर और अपोजिशन के हक में 77 वोट आए थे। आज होने वाले अमल में हुकूमत को एक सौ बासठ और अपोजिशन को अठानवे वोट पड़े, यानी हुकूमती अराकीन की तादाद में 9 अराकीन कम हुए और अपोजिशन की तादाद में 11 अराकीन का इजाफा हुआ। नाज़रीन, अभी भी क्या इन क़यास आराइयों में दम है कि एक फॉरवर्ड ब्लॉक निकल कर हुकूमत की अक्सरियत और अख्तियार को चैलेंज कर सकता है? यही हमारा आज का मौजू है। हमारे साथ इधर मौजूद है डॉक्टर नफीस, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रिप्रेजेंटेशन कर रही हैं, एम एन ए हैं, आपका बहुत शुक्रिया। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं राना अफजल साहब, आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदगी कर रहे हैं, आप भी नेशनल असम्बली में आज मौजूद थे। और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अमजद अली ख़ान नियाज़ी साहब, नेशनल असम्बली के अंदर मौजूद थे। सबसे पहले आपसे मैं बात शुरू करती हूँ। जब आपने ये बिल पेश किया तो क्या होमवर्क नहीं किया हुआ था? चूँकि आज तो ज़ाहिद हामिद साहब ने कह दिया कि जी नवीद कमर खुद जो बड़े थे वो उस कमेटी का हिस्सा थे, जिन्होंने कहा था कि जी ठीक है, हम इसको, इस शिक को हम ख़त्म करते हैं, ये चूँकि मुशर्रफ की शिक है और जो भी नाअहल शख्स है वो पार्टी की सदारत संभाल सकता है।
देखिए, ये दो डिफरेंट इश्यूज हैं।
हम्म
पहली बात तो आ, मैं इसकी कंटेंट में नहीं जाती सब्सटैंटिवली। हो सकता है कि ये उस पस मंज़र में पॉलिटिकल पार्टीज ने, क्योंकि ये जस्ट फॉर that point कि जनरल मुशर्रफ की आमरियत का एक शिक था तो इसको, लेकिन जब पनामा का जजमेंट आया उसके बाद एक पस मंज़र चेंज हो गया।
हम्म
उसके बाद पब्लिक ओपिनियन या पस कि ये एक बंदे को फेवर करने के लिए, और इसमें इस वक्त आज ये हकीकत, आज ये आज ये हकीकत बन गया जिस तरीके से उन्होंने।
मगर ये तरमीम तो पहले हो गई थी, पनामा पेपर्स से पहले हो गई थी।
और मैं ये समझती हूँ कि इस्टेब्लिशमेंट की ये लोग बहुत बात करते हैं पीएमएलएन की, आज पीएमएलएन की इस्टेब्लिशमेंट, पीएमएलएन की, मैं पीएमएलएन की इस्टेब्लिशमेंट, शरीफ ख़ानदान पीएमएलएन की इस्टेब्लिशमेंट है जो खुद इस्टेब्लिशमेंट की पैदावार है।
इससे इसका क्या मतलब हुआ? हम्म
आज ये बड़े एंटी इस्टेब्लिशमेंट बनते हैं, लेकिन what they have today promoted is के रूल ऑफ वन फैमिली, एक uh, शख्स, मैं नहीं समझती कि कॉन्शियस का वोट हो सकता है। दूसरी बात यह है कि ये
बट नफीसा साहिबा, एक बात मैं आपसे ज़रूर पूछूंगी कि नवीद कमर साहब जब इस कमेटी के अंदर थे, इसके अंदर आरिफ अलवी साहब भी थे, जब ये बात हुई थी तो तब तो किसी ने कोई इतराज़ नहीं किया, तो जब ये सब कुछ हो गया फिर क्यों इतराज़ किया? और अब जो पीटीआई है वो सुप्रीम कोर्ट में चली गई, तो लोग कहेंगे कि जो पार्लियामेंट के लोग अपना काम नहीं पूरा कर सकते फिर सुप्रीम कोर्ट की तरफ जा,
देखिए, मैं उस कमेटी का मैं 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 उस कमेटी का हिस्सा नहीं थी, लेकिन आज आपने देखा कि सब ने जब जिस तरीके से ज़ाहिद हामिद ने ये बात की, उस सब पे सब जिन लोगों को उन्होंने उसका बनाया कि उसमें मौजूद थे, उन सब ने उठकर अपनी सफाई पेश की और और इस इल्ज़ाम को मुस्तरद किया।
मुस्तरद किया उसको।
दूसरी बात यह है कि ये बार बार ये भी चीज़ वाज़ेह है कि उस इलेक्टोरल रिफॉर्म्स में बहुत सारी चीज़ें जो हैं बाय मतलब गोल मोल करके उन्होंने इंसर्ट की और इसके काफ़ी और भी एग्जाम्पल्स हैं जो अगर ये नामूस रसालत वाला जो इशू है, जो इस वक्त मैं समझती हूँ सेटल्ड इशू है, लेकिन अगर ये वहाँ पर गैप था, इस इसको भी शायद कमेटी को कॉन्फिडेंस में नहीं लिया गया था, तो इसमें बहुत सारी हुई हैं। और ज़ाहिद हामिद ऐसा मुतनाज़ा शख्स है, आज देखें सबसे ज़्यादा हूटिंग उनके ऊपर हुई है, क्योंकि ये वो शख्स हैं जो इमरजेंसी को भी कानूनी करार देते हैं, जनरल मुशर्रफ के एल एफ ओ को भी कानूनी करार में इनका बड़ा रोल है और आज वो जमहूरियत के अलम बरदार हैं।
ठीक। राना अफजल साहब, ये बात तो सही है किसी हद तक कि बहुत सारे लोग आपकी भी पार्टी में ऐसे हैं जो मुशर्रफ साहब से निकल के आए हैं। चलें वो बात अलग, चूँकि ये ज़ातियात के ऊपर बात आ सकती है, मगर आपके नौ जो रुकन हैं वो आज कम हुए हैं।
नहीं, वकला का प्रोफेशन भी होता है।
पिछली दफ़ा जो आपके वोट थे उसके अंदर 172 थे, आज 163 हैं।
जी हाँ।
जिस तरह रज़ा हयात हराज साहब, में खुसरो बख्तियार साहब आज नज़र नहीं आए, इसकी क्या वजह है? अब तो ओपनली ये कहा जा रहा है, कैप्टन सफदर साहब ने मुझे ख़ुद इस कहा कि जी एक फॉरवर्ड ब्लॉक तो नहीं, मगर कुछ ऐसे अरकान हैं जो खुल के सामने आए हैं।
देखिए, ये शिकायत हमें है कि हमारे कुछ लोगों को रोका गया और अब ये वो नहीं आए थे, उनसे पूछा जाएगा, किसी की मेडिकल रीज़न हो सकती है, किसी को वाकई रोका गया होगा, तो उसको एक क्वांटिटिव शक्ल मैं आज नहीं दे सकता। डेफिनेटली लोग कम हुए और
किसने रोका है? थोड़ा
मगर शो कॉज नोटिस देंगे आप?
आपकी इस्टेब्लिशमेंट में रोका है या किसी और ने रोका है?
नहीं, हम तो हमने तो पूरी कोशिश की कि हमारे ज़्यादा से ज़्यादा लोग आएँ ताकि हम हमारी हमने खाना भी खिलाया, हमने लोगों को कहा कि आप बर वक्त आइए।
इनकी अपनी इस्टेब्लिशमेंट, इनकी इस्टेब्लिशमेंट ने खाना खिलाया,
ये चीज़ें हम करते हैं, सारी पार्टीज़ करती हैं।
नहीं, मगर शो कॉज नोटिस अब आप इशू करेंगे या पार्टी से? चूंकि कुछ सोर्सेज मुझे ये भी कह रहे थे कि हम पार्टी से बेदखल कर देंगे उन लोगों को जो नहीं आए।
नहीं, मेरा ख्याल है मेरा ख्याल वो हार्श होगा, अभी उनकी वजूहात का पता लग जाए और कुछ लोग डर भी जाते हैं, मतलब ऐसी बात तो नहीं है।
किससे डर जाते हैं?
अगर उनको कोई इदारा, पावरफुल इदारा, एस्टेब्लिशमेंट कह
इस्टेब्लिशमेंट कह दें,
कह रहे तो काम
लें, मैं इदारा और एस्टेब्लिशमेंट फ़ोन करे और उनको मोरालिटी की का लेसन देने की कोशिश करे कि देखें आप ये ये मॉरल ग्राउंड्स हैं, सुप्रीम कोर्ट ने उनको नाअहल कर दिया। बंदा पूछे कि नाअहल किस चीज़ के लिए कर दिया? नाअहल तो किया कि वो असेंबली के मेंबर नहीं हो सकते। ये पीटीआई वाले बैठे हैं, इनके कई लोग नाअहल हुए वो हैं, और मैं यकीन से कहता हूं कि जब इमरान खान नाअहल होंगे इंशाल्लाह पार्टी के सदर रहेंगे।
हम्म हम्म नहीं, इनसे पूछ लेते हैं, मगर ये बताइए सबसे पहले कि आज इमरान खान साहब भी नहीं आए, इसकी क्या वजह है? क्योंकि आप काफी ज्यादा वोट ले सकते थे, आपके भी वोट कोई साहब
वो हमारे साथ मिल गए थे, मुक मुका हमारे साथ हो गया था।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि खान साहब की जो भी नुमाइंदगी है वो हम पूरी पार्टी कर रहे थे, हम मौजूद थे। उन हमारा जो नुक्ता नज़र था, हमने हमने देखिए हमने हम बैठे थे ना जी, हम बैठे थे, मतलब
नहीं, मगर आने की कोई वजह तो होगी ना, आने की वजह। आप
वो वोट
देखिए
बैठे थे तो क्या हुआ,
ये क्या बात है?
ये
कि
कैप्टन
ये क्या
अब वो
आपका
बात
बैठी थी पूरी पार्टी रिप्रेजेंट कर रही थी खान साहब को,
कप्तान जो है, एक शिप का कप्तान, कैसे वो शिप चलेगी
उनका उनका कीमती वोट
और
जब कप्तान
चाहिए था,
आ, हम जो हमारा जो इंसाफ का स्टांस था, देखिए ये जॉइंट अपोजिशन पार्टियों का एक बिल था जिसमें तमाम पार्टियों की विजडम शामिल थी।
मौजूद न, कप्तान के बगैर क्रिकेट खेली जा सकती है?
देखिए अभी जो बात हो रही है,
नहीं, देखिए ये इसलिए मैं पूछना चाह रही हूँ, कोई तो वजह होगी, क्योंकि इमरान खान साहब ने धड़ाधड़ ट्वीट्स भी की हैं इनके खिलाफ, तो अगर वो बनी गाला से बैठ के ट्वीट्स कर तशरीफ ले आते नेशनल असेंबली के
देखिए
उनका वोट वोट
अंदर,
हमने कहा जैसा कि
का
हाँ,
हम पार्लियामेंट में मौजूद थे, तमाम पार्टी मौजूद थी, और हमारा जो पार्टी का नुक्ता नज़र था वो हमने असेंबली में बयान भी किया और इसके अगेंस्ट वोट भी किया।
तो आप ये नहीं बताएंगे कि क्यों नहीं आए?
देखिए देखिए खान साहब की को बहुत सारी सर्टन मसरूफियात हो सकते हैं, लेकिन हमने पूरी पार्टी मौजूद थी तो उसमें एक, एक देखिए देखिए इजलास अहम था, देखिए इसमें कोई शक नहीं है।
अहम इजलास नहीं था जिसके ऊपर बहुत कुछ।
लेकिन आज कौम को वो बताते कि क्यों वोट ना दिया जाए।
देखिए इनके लिए एक बात जो है, पहली बात यह है कि ये जो बिल था, ठीक है, अभी अददी अक्सरियत से इन्होंने टोटल इनके जो 230 बनते हैं अलाइज के साथ, अगर उनको देखा जाए तो ये डिफीट हो गए हैं आज। और अपोजिशन ने जो अपने जॉइंट बिल के ऊपर अपनी रिजर्वेशन दी है, ये कौम को जो मैसेज दिया, हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी देखें, राइट और लेफ्ट की एक विजडम आती है, नेशनल असम्बली जो कि बहुत बड़ा इदारा है रिप्रेजेंट करता है, लेकिन जब इदारे को के अंदर जो कवानीन को बनाया जाए किसी शख्सियत के लिए और उसकी बुनियाद पे आप पार्लियामेंट को चलाना शुरू कर, तो देखिए फिर लोगों का एतमाद उठ जाता है।
हम्म
आज जो कुछ हुआ, आज जो कुछ हुआ वो कोई अच्छा नहीं हुआ,
अच्छा सर, ए, ए, मुझे इजाजत दीजिए। अच्छा नहीं हुआ, और ये भी अच्छा नहीं हुआ कि आपके जितने भी बड़े बड़े लीडर हैं, चाहे वो पहले Nawaz Sharif साहब होते थे, अब इमरान खान साहब, वो तो जहमत ही नहीं करते नेशनल असेंबली के अंदर आना।
वो इसलिए देखिए वो
देखिए ये दोनों
नहीं, आप वो जवाब तो दे ही नहीं रहे ना, आप कहीं और जा रहे नहीं दे रहे मुझे,
इसलिए कि जब पार्लियामेंट को सावरन बनाया जाएगा, पार्लियामेंट के अंदर देखिए खान साहब आते हैं,
तो तब वो आएंगे। वाह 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 वाह
आपके आने से सॉवरन हो
क्यों नहीं आते अपनी,
वाह वाह वाह
जाएगी।
देखिए अभी अभी भी आ, आज क्या हुआ है, आज जिस तरीके के साथ देखें, मैडम ने खुद भी वहां पे बैठी थी नफीस शाह, पीपल्स पार्टी ने कहा कि आज हमें बड़ी इजरा
वाह, तो हमें चांद का इंतजार होना चाहिए।
आज जिस तरीके के साथ लोगों को खाने पे और फिर जिस तरीके से प्राइम मिनिस्टर आज लगा कि ये लोगों को पकड़ के लाए हैं, किस तरीके के साथ लाए हैं, तो ये एक छोटी किसी शख्सियत के लिए इतनी बड़ी का, कानून साज।
मगर एक बात है नफीसा साहिबा कि साहब भी आज मौजूद थे, रियाज पीरजादा साहब जो ओपनली क्रिटिसाइज करते रहे हैं मियाँ साहब को, कहते रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब को आगे आना चाहिए, वो भी मौजूद थे। तो जो फॉरवर्ड ब्लॉक की क्यासा राइयाँ कॉल्स करने वाले कर रहे थे वो तो अब दम तोड़ गई।
देखिए, ये एक वोट जो है ये डब्बे में अंदर है, ये क्यों वोट इनकी जमात इस वक्त पावर भी इनके पास है, रिसोर्सेज इनके पास हैं, पंजाब की हुकूमत इनके पास है, तो ये कहना कि नहीं, लेकिन ये जब केयर टेकर सेटअप बनेगा फिर हमें पता चलेगा कौन किसके साथ है। रिगार्डिंग इन दोनों की जो पार्लियामेंट्री परफॉर्मेंस है दोनों पार्टीज़ की, और ये हमारे नौजवान चेयरमैन भी कहते हैं कि एक ही सिक्के सिक्के के दो रुख हैं। पॉलिटिक्स में बदकिस्मती से पीटीआई ने भी जो पहला धरना दिया उसमें काफ़ी गैर हाजिर रहे और इनके लीडर जो हैं ये तो इनएक्सक्यूजेबल है। कल को वो वज़ीर आज़म के उम्मीदवार हैं, आज वो अपनी जो पार्लियामेंट्री पार्टी है वो साथ जब तक खुद लीडर ना हो, आज देखिए वज़ीर आज़म इनका बैठा हुआ था, क्योंकि अगर वो ना होता मैं दावे से कहती हूँ कि ये अपने नंबर्स ना पूरा कर सकते थे। आपको शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो सत्रह मेंबर सत्रह मेंबर पे थी और ऑपोजिशन करती थी, और ये ये जो है न पीटीआई के कप्तान आते हैं ना Nawaz Sharif भी बदकिस्मती से पिछले चार सालों में सिर्फ उस वक्त आए जब उनको मैं मुझे क्यों निकाला और इस किस्म की जब अपनी अपनी पोजीशन सिक्योर करने थी तो उस वक्त उन्होंने
मियाँ साहब भी तो मियाँ साहब भी तो इस्लामाबाद में आके बैठ गए हैं जी। देखिए इसमें कोई शक नहीं कि आप लोग आप, आप लोग कम से कम पार्लियामेंट को आप सॉवरेन तो समझते हैं और उसको आप उसके तकद्दुस को आप उस देखते हैं। राना अफजल साहब, ये तो नवीद कमर साहब भी आज कह चुके हैं, जो नफीसा साहिबा ये बात कह रही हैं। मगर मुझे एक बात बताएं, बार बार शहबाज शरीफ साहब का ऑपोजिशन बार बार क्यों कहती कि शहबाज शरीफ साहब को प्राइम मिनिस्टर हो जाना चाहिए? What is happening there? क्यों, what is wrong with Shehbaz Sharif?
देखिए, आपने नवीद कमर साहब की बात की तो नवीद
नहीं, वो तो इनकी अपनी चॉइस है। I don't think I would say that ये इनका अपना प्रेरोगेटिव है कि किसको इलेक्ट करते हैं,
नवीद कमर साहब ने आज जो सबसे अहम बात की, उनका उन्होंने इंग्लिश में कहा, I recognise that forces against democracy are very strong in the country. ये आज नवीद कमर साहब
ये हमने चलाया भी है, ये
and you are strengthening them,
आप आ, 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 उन्होंने चलाया तो
हमने चलाया है।
इनकी एस्टैब्लिशमेंट स्ट्रेंथन कर रही है उनको।
उन्होंने उन्होंने भी वो बात की जो आज कुछ लोग हमारे भी कर रहे हैं, जो आज आपने भी बात यहाँ से शुरू की। तो इस वक्त क्या है, पाकिस्तान के जो अवाम हैं वो जब आपको हिंदुस्तान से कंपेयर करते हैं तो वो देखते हैं कि उस मुल्क में सत्तर साल प्योर डेमोक्रेसी थी, वो भी हमारे जैसे लोग थे, वो गलतियां कर करके शायद बेटर पार्लियामेंटेरियंस बन गए हैं और वहाँ जमहूरियत नहीं, जड़ें मजबूत। आज जो लोग गायब होने पे या अपनी मर्जी से, आज वो आते और वोट ना देते। आज हमारे एक, एक साथी ज़फ़रुल्लाह अपना साबका वज़ीर आज़म, उन्होंने हमारे ख़िलाफ़ वोट दिया, ठीक है, वो खड़े हो गए, उन्होंने ख़िलाफ़ वोट दिया, उन्होंने अपनी कमिटमेंट प्रिंसिपल्स के साथ।
बिल्कुल वो खड़े हो गए।
ये जो आज ये लोटे बने हैं या जो ख़त्म हुए हैं, पाकिस्तान के अवाम इस किस्म के लोगों को अब बर्दाश्त नहीं करेंगे।
नहीं, मगर फिर लोटों का आप करेंगे क्या, ये मैं आपसे पूछूंगी, मगर छोटे से वक्फे के बाद। Welcome back नाजरीन। आज जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है उसको छोटी सी एक विक्ट्री मिली है और आज पार्लियामेंट के अंदर ख्वाजा साद रफ़ीक साहब ने क्या क्या कहा ये आपको दिखाते हैं।
पाकिस्तान की सियासी जमातों की क्यादत का फैसला वो कोई सियासी जमात हो उस जमात का कारकुन करेगा, चंद लोग नहीं करेंगे। जो वक्त पीएमएलएन पर आया है हमसे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर आया था। बहुत भुगता इन्होंने, आज हम भुगत रहे हैं। ये पाकिस्तान की तमाम पुरानी सियासी जमातें इसका शिकार हुई हैं। मैं अब भी ये इस्तदा करता हूं, झगड़े की बात नहीं है, लेकिन खुदा के लिए नजरिया जरूरत के तहत, वक्ती जरूरत के तहत, नफरत के तहत, किसी तासुब के तहत ऐसे कवानीन बनाने की कोशिश न करें जो इस मुल्क में जमहूरियत को कमजोर कर दें। ये पर्सन स्पेसिफिक नहीं है, कभी एक माइनस, कभी दूसरा माइनस, कभी तीसरा माइनस। खुदा करे मेरी बात सच ना हो और इसके बाद कोई माइनस ना हो। हम नहीं चाहते कि पॉलिटिक्स में से कोई माइनस हो, क्योंकि जब कोई एक बड़ा लीडर सियासत से माइनस किया जाता है फिर जमहूरियत माइनस होती है।
राना अफजल साहब, अभी मरियम नवाज साहिबा का भी ट्वीट आया, उन्होंने कहा है कि जो जमहूरियत है वो साजिश के खिलाफ डट के खड़ी है। तो आज जो आपके लोग नहीं आए, जो साजिश का साथ दे रहे हैं, सिर्फ उनको शो कॉज नोटिस ही मिलेगा क्या?
देखिए, मुझे नहीं पता कि पार्टी इसके लिए क्या फ़ैसला करती है। आज जो लोग नहीं आए उनसे यकीनन पूछा जाएगा आप नहीं आए, और कुछ लोग कई कई वजूहात हो सकती हैं उनकी। जो साजिश की बात है, देखें पाकिस्तान में बहुत उतार चढ़ाव आया, चार मार्शल लॉ लगे, दो दो साल के लिए पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स आती रहीं, उनको चलता किया जाता रहा। एक वो, वो हम एक एक हिस्ट्री है जो हमें हॉन्ट करती है, और अगर थोड़ी सी भी कोई चीज़ होती है हम शायद ज़्यादा रिएक्ट करते हैं। ये एक बदकिस्मती है, इस फेज़ से हम गुज़र रहे हैं। सो अब हमारी हम जो जमहूरी हम जो पॉलिटिशियंस हैं, हमारी पूरी कोशिश इस चीज़ के ऊपर होगी कि हमारी जमहूरियत चलती रहे।
हम्म
दुनिया के अंदर पाकिस्तान का मजाक उड़ाता जाए। अब एक मुल्क में अफ्रीका में मार्शल लॉ लगा है, वो फौजी भी डर डर के कह रहे हैं हमने मार्शल लॉ नहीं लगाया, हमने कुछ और किया है।
हम्म हम्म
तो मार्शल लॉ का लफ्ज़ इतना बदनाम हो चुका है दुनिया में कि अब अब उसका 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 कोई मुल्क मुतहम्मिल नहीं हो सकता।
अब मार्शल लॉ की वैसे ज़रूरत नहीं है, वैसे भी हुकूमत चल सकती है।
आप दुनिया में आउटकास्ट हो जाते हैं, आप दुनिया में दुनिया से बाहर निकाल दिए जाते हैं।
अच्छा,
तो हम जमहूरियत को हर सूरत में बताना चाहते हैं और इसको बेहतर भी करना चाहते हैं। ये नहीं है कि हम कोई कर, ये कोई लाइसेंस टू करप्शन क्रिएट करना चाह रहे हैं कि ये लाइसेंस टू करप्शन हो। हमारे अदारे अपना अपना काम करें, एक ही ख्वाहिश है कि अपना अपना काम करें।
अच्छा नियाज़ी साहब, ये बताइए एक तो कि अब आप लोगों ने जलसे की तरफ आप लोग जा रहे हैं, तो इसका मतलब तो ये है कि अब इलेक्शंस की तैयारी आप कर रहे हैं। एक जो उम्मीद लगाई हुई थी कि कबल वक्त इलेक्शंस होंगे, वो मेरा ख्याल है टूटती हुई नज़र आ रही है। अब लग रहा है ऐसे इनके पास नंबर्स हैं, सेनेट इलेक्शंस भी बर वक्त होंगे और जनरल इलेक्शंस भी अगले साल बर वक्त होंगे।
देखिए, पहली बात तो ये मैं कहना चाहूँगा कि बर वक्त इलेक्शन अभी भी ज़रूरत है, क्योंकि गवर्नमेंट जो है वो चलने से कासिर है, बल्कि मफलूज हो चुकी है। उसकी कई वजूहात हैं।
नहीं, आप तो कबल वक्त इलेक्शन की बात करते हैं ना, खान साहब तो कहते हैं कि फिल फॉर इलेक्शन होने चाहिए।
आपका तो वही हम तो कह रहे हैं ना, वो इसलिए कि गवर्नमेंट जब चल ही नहीं पा रही, फैसले ही नहीं कर पा रही, आपका फाइनेंस मिनिस्टर पड़ा है, पता नहीं बिस्तर पे पड़ा है या क्या कर रहा है, तो डेफिनेटली बात तो समझ में आ रही है कि गवर्नमेंट जो है वो चलने से कासिर है।
उन्होंने अभी
और जिस तरह जैसा कि आप आज भी नेशनल असम्बली के अंदर देखा कि जिस तरह बिहेव किया मुस्लिम लीग की गवर्नमेंट ने और अरबों रुपए के पैसे डेवलपमेंट फंड्स दिए गए, तभी जाके वो अपने मेंबर्स को पकड़ के लाए।
ऐसा है राना साहब, आपने डेवलपमेंट फंड्स रिलीज
हाँ, पकड़ के लाए और किए
मैं आपको
किए हैं और इसलिए आपके सारे जो मेंबर्स हैं वो आए हैं।
दो सौ दो सौ अरब रुपए के करीब सुनने में आ रहे,
डेवलपमेंट फंड्स तीन महीने पहले मिले थे।
वो अभी बुला बुला के उन्हें कहा जा रहा है कि ये एक मेंबर्स को भी नहीं फंड्स दिए गए, और जहां पे ज़रूरत है ये ज़ाती पसंद और नापसंद की बुनियाद पे डेवलपमेंट fund दिए जा रहे हैं।
ऑपोजिशन के एक मेंबर को इन्होंने दिए फंड्स। ये किस किस्म की जमहूरियत है? ये जमहूरियत है? This is bribery.
ये ये तो कबल अज़ वक्त
राना साहब
देखें हमारे
इंतखाब धांधली है, ये भी कर।
खवातीन को तो इतना ये नापसंद करते हैं, एक खातून
मैं नहीं नहीं <laughs>
और दूसरा बिल्कुल हम
मेंबर को इन्होंने चार साल में फंड नहीं दिए।
देखें मैं मैं
किसकी बात कर रही हैं आप?
नन ऑफ the women, जितनी खवातीन रिजर्व सीट पर हैं इनको नफरत है, ये उनको बस हम कोरम पूरा करने के लिए।
देखें मैं आपको बताऊं, डेवलपमेंट फंड्स का जो है हमें भी कोई देखें मैं बताऊं, प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स के पास डेवलपमेंट फंड्स होते हैं और और हर सूबाई हुकूमत को, मैं मैं अर्ज़ तो कर, मेरी सुन लीजिए ना अभी, मेहरबानी आपकी।
अच्छा, दूसरा ऑपोजिशन को भी नहीं देते। झूठ, झूठ,
वो हर सूबाई हुकूमत का जो डेवलपमेंट बजट है, सूबे के अंदर पैसा डेवलपमेंट का सूबे का लगता है। हमें राइट टू चूज़ या रिकमेंड स्कीम्स वो हमें राइट है, वो भी हम जाते हैं हल्के में, अगर एक गली की हमने पीसीसी बनानी है, उस गली के लोगों से पंद्रह पंद्रह बीस लोगों से, सो अगर हमें सूबाई हुकूमतों में हमें हमें सिर्फ हमें सिर्फ प्रेफरेंस देने की इजाजत है, प्रेफर करने,
बिल्कुल गलत बात कर रहे हैं। हमने बजट पास किए, सौ सौ अरब के बजट पास किए हैं। नो सूबाई, आपने बजट नहीं देखा? प्लानिंग का बजट था इस वक्त। ये सौ अरब इन्होंने अपने मेंबर्स की ब्राइबरी के लिए
अपोजिशन इन्होंने एक तरीकाकार बनाया है, उसके
आप अपनी
लिखा हुआ
लिए
सूबाई हुकूमत से
है। इन
कान
ले लें।
सारे इन 160 लोगों को इलेक्शन लड़ने, इनके पास पता है इनके एक एक अरब जो भी है इनको सारे इनको देने, वो वहां डेवलपमेंट कराएंगे, उस
इधर से पकड़ लें या उधर से पकड़ लें, इन्होंने हाँ
अच्छा, मैं एक सिंपल बात, मैं फाइनेंस से मेरा ताल्लुक है,
बेसिस पर ये इलेक्शन लड़ेंगे। जो ऑपोजिशन को और
जी
मेरा फाइनेंस से ताल्लुक है।
खवातीन मेंबर को कोई हक नहीं है।
महीने में दो दफ़ा जितना हमारे पास पैसा इकट्ठा होता है, पंद्रह दिन के बाद सारी सूबाई हुकूमतों को पैसा चल जाता है और फेडरल गवर्नमेंट का पैसा फेडरल गवर्नमेंट के पास रह जाता है। उसमें से लीक करके एमएनएस को दिया जाएगा तो ये पब्लिक का पैसा ही हमें पकड़ लें।
बात it's in the बजट
ये हमें पकड़ लें।
कहाँ पकड़े आपको? अकाउंटेबिलिटी में, पब्लिक अकाउंटेबिलिटी कमेटी में।
नहीं नहीं, गवर्नमेंट गवर्नमेंट का जो पैसा है वो ऐसे ही तो नहीं निकल जाता। तो सूबाई
हम लोग गैस प्रोड्यूसिंग डिस्ट्रिक्ट्स हैं, हमारे गांव में गैस नहीं होती।
आप पार्लियामेंट में इनकी अकाउंटेबिलिटी कर सकते हैं ना,
इन्होंने 32 मेंबर्स अपने उनको पता नहीं कितने हलकों में उनको गैस कनेक्शंस दे दिए। मतलब ये पूरी इलेक्शन के एंगल से अगर एक इंक्वायरी हो तो
जो हारे हुए लोग हैं इनके, जो इनके एम एन एज हैं, उनको इन्होंने एम डी जीज के नाम से इन्होंने एक बनाया है, एक, एक अकाउंट कायम किया है, उसमें ये पैसे ट्रांसफर करते हैं,
मगर मुझे जी
ये करप्शन नहीं है, बिगेस्ट करप्ट प्रैक्टिस यही है।
वहीं से वहीं से ये जो कुछ कर रहे हैं हमें मालूम है, और जो कुछ ये कर रहे हैं इससे
और उस पे
देखें देखें
होने वाला कुछ नहीं है,
एमएनएज इनके
मैं मैं देखें ये ये हार्ड बर्निंग हार्ड बर्निंग इसलिए होती है कि प्रायोरिटी गवर्नमेंट, जो भी गवर्नमेंट, इनकी जब गवर्नमेंट थी ये प्रायोरिटी लगाते थे
क्योंकि अवाम के टैक्सों का पैसा जिस बुरी तरह ज़ाया किया जा रहा है वो भी एक मिसाल है।
नहीं, इनको इनको इनके एमएनएज को पैसे मिलते थे, इनके एमएनएज को
कि कहाँ नहीं बिल्कुल अगर आज हमारी गवर्नमेंट है तो हम प्रायोरिटी लगाते हैं।
नहीं, प्रायोरिटी आप कहाँ लगाते हैं, यही तो सवाल है राना साहब।
बराबरी की बुनियाद पर पैसे देते मिलते थे।
देखिए ना, जो प्रोजेक्ट्स हम कंसीव करते हैं, जो हमें जिनको हम बेहतर समझते हैं, वो हमारे एग्जीक्यूट हो जाते हैं।
Development,
उसके अंदर वो, वो कहते हैं उसके अंदर जमहूरियत लाए ना, उसके अंदर भी तो जमहूरियत लाएं।
जब इनकी गवर्नमेंट थी जिनको ये बेहतर समझ, किस चीज़ में
ये ये तो ये कहते हैं कि उसके अंदर भी जमहूरियत लाएं, आप प्रायोरिटी सिर्फ अपने लोगों को तो ना ना दें।
नहीं, अपने लोगों की बात नहीं है। देखें अब जैसे हम एलएनजी पे चले गए और चीज़ों पे लगे, हमने एक तरीके से बिजली पूरी करनी थी, हमने गैस पूरी करनी थी, हमारा एक तरीका कार इनका शायद और था, इन्होंने और तरीके
this is also corrupt practice.
अच्छा,
से किया।
एलएनजी पे भी सवाल आते हैं काफी।
एक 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 वो हम बाद में करेंगे। एक बात मुझे बताइए कि सेनेट के अंदर अब कल डीलिमिटेशन का बिल आ रहा है, उसके अंदर आपकी ऑपोजिशन की मेजॉरिटी है, उसके अंदर क्या होगा? क्या आप पास होने देंगे उस बिल को? क्या आप हुकूमत का साथ देंगे? क्या करेंगे आप?
वो तो सबका बिल है, हमारा अकेलों का
देखिए
जी
बिल,
उसमें भी ये जो कह रहे हैं ना कि हमने कोई जमहूरी कदरें या भुट्टो साहब शहीद भुट्टो वाला बिल जो हमने पास नहीं किया। देखें दो जो वो प्रीवियस डिलिमिटेशन वाला लॉ था उसमें सारी जमातें बराबर थीं, तो सारी जमातें इस पे यकराय हैं कि इलेक्शन जो है वो टाइम पे हो, जमहूरी तसलसल हो।
नहीं, पीटीआई तो कहती है कबल इस वक्त इलेक्शन हो,
तो ठीक है, लेकिन उन्होंने वोट दिया, वोट दिया और इस वक्त
वो तो पुराने सेंसस पे कराना चाहते हैं मेरा ख्याल है।
हम चाहते हैं
भी
प्रोविजनल
डिले ना हो,
इस
सेंसस पे, ठीक है।
हम चाहते हैं डिले ना हो।
वक्त भी सारी जमातें इस इशू पर कायम है कि इलेक्शंस वक्त पे होने चाहिए। डीलिमिटेशन का लॉ सबने साथ दिया है क्योंकि वो एक मुश्तरका इशू है। जहाँ तक जमहूरियत की बात है, जमहूरी कदरों की बात है, तो अपोजिशन जो है वो ऑन बोर्ड है टोटली। तो इसलिए ये कहना कि ये जो बिल है इसमें कोई अपोजिशन ने कुछ गलत किया है और वो सही था, अगर वो सही किया है तो आज जो हमने उसूली मौक़िफ़ लिया है कि जमहूरियत के लिए बेहतर है कि आप अकलियत का भी तहफ़्फ़ुज़ करें, और अकलियत अगर आपको कोई एक वाइज रूट दे रही है कि इस वक्त कॉन्फ्रंटेशन में ना आए, एक शख्स को जिस जो इस वक्त there is a feeling कि एक कॉन्फ्रंटेशन का माहौल बना बना रहे हैं, मैं आइडियोलॉजी हूँ, मुझे क्यों निकाला।
हम्म हम्म नहीं, वो तो कह रहे हैं कि जी माइनस अगर आज नवाज होगा तो कल माइनस जरदारी साहब भी हो सकते हैं, अल्ताफ साहब तो माइनस हो गए।
देखिए माइनस का we nobody wants to minus Nawaz Sharif, कोई उनको माइनस नहीं कर रहा। हम कह रहे हैं कि इस वक्त आप क्या एक जजमेंट आया है, आप जो पाथ आपने लिया है वो रिएक्शनरी है, वो कन्फ्रंटेशनरी है, वो डिफायंट है।
मगर आप तो सुप्रीम कोर्ट में नहीं जा रहे ना जिस तरह ये गए हैं इसके खिलाफ।
मेरे ख्याल से हमारी पार्टी भी गई है, लेकिन ये बदकिस्मती होगी अगर सुप्रीम कोर्ट स्ट्राइक डाउन करे, क्योंकि अगेन एक दफ़ा फिर जुडिशल ओवररीच होगी और पार्लियामेंट के जो अख्तियारात हैं वो और कम होंगे। इसलिए ये बेहतर था कि हम
नियाजी साहब, आप हर दफा मामला जुडिशरी के साथ क्यों नहीं ले जाते? आप पार्लियामेंट को अगर समझते
नहीं, ये ये
देखिए, हम
हैं, देखिए
देखें,
कोशिश करते
ना।
नहीं, पनामा का मामला भी इनकी वजह से जुडिशरी में गया है। कोई नहीं जाना चाह रहा था क्योंकि इन्होंने पार्लियामेंट में अंदर हल नहीं किया, वो जुडिशरी में चला गया।
देखिए अलीजे बात
इस वक्त भी अगर हम ये पार्लियामेंट में हल करते, और ये थोड़ी स्ट्रेटेजिक रिट्रीट, टेम्परेरी रिट्रीट है, मियाँ साहब को इस सारी उम्र के लिए तो नहीं डिस्क्वालीफाई हुआ।
देखिए पोलराइजेशन,
अगर स्ट्रेटेजिक आप रिट्रीट करते हैं for the benefit of democracy and stability, तो उसमें हर्ज क्या है?
अच्छा चलिए, वो तो बात अब वो तो रिट्रीट नहीं कर रहे ना नफीसा साहिबा, वो अब रिट्रीट नहीं कर रहे।
और जमात भी इनकी पावर में है,
और आप ये भी देखें कि ये जो शिक लाई गई थी ये मुशर्रफ साहब लेके आए थे ना 2002 में, मुशर्रफ साहब लेके आए, जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो थी भुट्टो थे, उन्होंने इसको रिमूव किया था।
रिट्रीट नहीं कर रहे, कन्फ्रंट कर रहे हैं, तसादुम कर रहे हैं।
तो इसलिए मैं समझने से कासिर हूँ कि क्यों पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसके ऊपर बजिद है।
देखें, अगर मैं ये कह रही, अगर 2014 के बाद पनामा ना आता तो किसी ने नोटिस भी नहीं करना था इसको। जब आपको ज, नहीं, पस मंजर आपका कानून जो है,
सो, वो इंटेंशन की बात कर रही हैं, वो इंटेंशन की बात कर रही हैं,
देखें वो कहती हैं, वो जो कह रही हैं कि
कानून आइसोलेशन में नहीं होता, कानून आपके माहौल के इर्द गिर्द।
जब पर्सनालिटीज को डेवलप किया जाए और इंस्टीट्यूशन को नीचे किया जाए तो डेफिनेटली फिर
वो ये कह रही हैं,
तो वो आपके भी तो लीडर नहीं आते ना जी
जो मामला
देखें मैं सिंपल
पार्लियामेंट के अंदर।
देखिए
मैं
वो
इंस्टीट्यूशन को जब स्ट्रेंथन किया, हम तो डे वन से अभी भी हमने जब भी आपने कहा कि आप फोरम्स के देखिए हम पार्लियामेंट के अंदर हमने बात की, क्या पार्लियामेंट के अंदर मियाँ साहब ने अपने आप को साफ किया?
सर आपने धरने दे के इंस्टीट्यूशन को स्ट्रेंथन किया था।
हमने तो डे वन से किया, नहीं किया। हमने हर फोरम इस्तेमाल किया, नहीं फिर हम अवाम के पास गए, फिर हम अदालत में गए।
आप तो हर चीज पे सुप्रीम कोर्ट चले जाते हैं, आपका तो ये मसला है।
देखिए हम हमने कानूनी रास्ता इख्तियार किया है, कोई गैर कानूनी रास्ता तो नहीं इख्तियार किया
नहीं सर,
जब पार्लियामेंट में मसले हल नहीं होंगे
हमारा।
देखें
पार्लियामेंट पार्लियामेंट को आप सुप्रीम समझते हैं, आप उसको
तो फिर लोग,
नहीं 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 मानते जी,
देखिए पार्लियामेंट
ये लोग भी तो
इख्तियार और देना
को हम
देखें
गए हैं ना जी।
चाहते हैं कि नहीं? जी
पार्लियामेंट में अभी वो जो
पार्लियामेंट को सुप्रीम समझते हैं, अगर पार्लियामेंट को आप सॉवरन बनाएंगे,
मियाँ साहब खुद काला कोट पहनकर पार्लियामेंट पहुंच जाते थे हमारे दौर में।
ये बात सही है, ये
देखें अभी
ख्वाजा आसिफ रोज पार्लियामेंट पा, पार्लियामेंट में अंदर
बात सही है।
चलें आप बदला ले रहे हैं, हाँ देखें अब बात
कम होते थे, कोर्टों नहीं, हम बदला नहीं ले रहे, हम बदला नहीं रहे। आप जो इतने अब रेवोल्यूशनरी बन गए हैं, आपकी जो पिछली पूरी तारीख है वो <laughs> काफी काफी जो है ना, उस पे ऊपर तो बहुत सारे कुछ लिख सकते हैं और तज्जिया भी नहीं, हम सब की नहीं है,
वो हम सब की तारीख खराब है जी।
नहीं मगर अब आगे
हम सब की नहीं है,
देखें
आगे कैसे बढ़ना है, डीलिमिटेशन पे आप साथ दे रहे हैं कल, what do we
हम सब की नहीं है।
देखें पहले मैं इनकी बात का जवाब दे
expect?
देखिए वो नंबर्स ये पूरे करें, लेकिन जहां तक ऑपोजिशन
दूं।
No numbers आपने, अगर आप साथ नहीं देंगे तो पूरे नहीं होंगे।
का है, इनके अपने, इनके नहीं, हम लोग हम लोगों ने साथ दिया पहले भी और हम इस मामले पे साथ हैं इलेक्शंस के ऊपर, नो कॉम्प्रोमाइज।
देखिए इस लेजिस्लेशन के बारे में जो बात बड़ी अहम, देखें बड़ी अहम जो बात इस लेजिस्लेशन पे हो रही थी ना, जो नफीसा शाह साहबा कह रही थी कि 2014 में जब ये लेजिस्लेशन का काम शुरू हुआ तो उस वक्त पनामा नहीं आया था, उस वक्त मॉरली ये ठीक था, लेकिन जब पनामा आ गया तो फिर क्योंकि Nawaz Sharif साहब का इशू आ गया तो फिर हम हम उसको अपनी पॉलिसी चेंज कर देते। ये ये कह रही हैं बिल्कुल
नहीं, मैं ये कह रही हूं कि law is for all purposes और it's for all times.
exactly, this is why we continued.
अगर ये पर्सपेक्टिव हो जो ये तीसरी दफा हो रहा
हम्म
हाँ
है, ए, इन इनके जो ये कह रहे हैं मुझे क्यों निकाला, और महरूमियत का एहसास दिला रहे हैं।
नहीं नहीं, आप ये कह रही हैं कि पनामा के बाद हम अपनी पॉलिसी चेंज कर देते, क्यों करते?
इन एक शख्सियत के लिए, इस इन एक शख्स मियाँ Nawaz Sharif के लिए तीन दफ़ा पार्लियामेंट ने शख्सियत की बिना पर उनको बेनिफिट दिया है। अमीरुल मोमिनीन का कानून एक शख्सियत के लिए, ठीक है, उसने क्या किया पार्लियामेंट को?
कोई बेनिफिट नहीं मिला उसके अंदर।
नहीं तो फिर डिसमिस हो गई ना इसी करतूतों की वजह से।
हाँ वो जी तो ये बेनिफिट था।
फिर फिर थर्ड टाइम प्राइम मिनिस्टर, बीस करोड़ अवाम में एक शख्स के लिए फायदे की बात थी, ये उनसे इन्होंने बेनिफिट लिया, तीसरी बार प्राइम मिनिस्टर बन भी गए और अब फिर एक शख्स के लिए वो कानून जो है वो हो रहा है।
नहीं, मगर अब आप नफीसा साहिबा मूविंग फॉरवर्ड देखें आप राना साहब एक चीज़ मैं आपसे ज़रूर पूछना चाहती हूँ, जिस तरह साद रफ़ीक साहब ने भी कहा कि माइनस का फॉर्मूला चल रहा है, कॉल्स आ रही हैं, राना सनाउल्लाह साहब भी इसके ऊपर इशारा कर चुके हैं, आप लोग खुल के फिर आप क्यों नहीं सामने आते कि आपकी हुकूमत को कौन सैबोटाज करना चाह रहा है?
जमहूरियत को दाव पे लगाने जा रहे हैं।
देखिए किसके सामने आए, स्टैब्लिशमेंट के साथ लड़ाई कर लें, क्या करें? हम तो बच बच के जमहूरियत को कंटिन्यूटी देना चाहते हैं, हम किसी से लड़ना नहीं चाहते, हम हर इदारे को चाहते हैं अपना अपना काम करें और हमें अपना हमें अपना हमें अपना काम करने दें।
क्या एस्टैब्लिशमेंट सेनेट इलेक्शंस नहीं चाहती?
ये देखें बहुत सारे लोगों की एक हंग पार्लियामेंट ख्वाहिश होती है, एक एक सुप्रीमेसी हर कोई चाह रहा है इस मुल्क के अंदर। ये पुरानी हैबिट्स हमें हर इदारे को छोड़नी पड़ेगी ना। हम किसी के ऊपर आना चाहते हैं, हम अपना काम करें, जुडिशरी अपना काम करे, स्टैब्लिशमेंट अपना काम करे, ये मुल्क तरक्की कर जाएगा।
आपको सेनेट इलेक्शंस होते हुए नजर आ रहे हैं कि
देखिए जिस तरह मफलूज हो चुकी है गवर्नमेंट, मुझे तो नज़र नहीं आ रही। और जिस इस जैसे
आपको नहीं नजर आ रहे?
क्या होगा,
अगर इस जैसे अगर कवानीन
नहीं कैसे होगा? नो कॉन्फिडेंस
क्या होगा, क्या
देखिए इस जै, देखें इस जैसे देखें अगर आप
मोशन आएगा ना शाहिद खाकान अब्बासी साहब के खिलाफ, तो वो तो अब नंबर्स इनके पास है।
मतलब उंगली खड़ी होगी, क्या होगा?
देखें अगर आप कवानीन शख्सियत की बुनियाद पे बनाने शुरू करें तो आप जमहूरियत को कमज़ोर करेंगे, जमहूरियत को मजबूत नहीं करेंगे। और फिर जिस तरह इनके अपने लोग उंगलियां उठा रहे हैं, इनके ऊपर उठा रहे हैं, वो इसलिए उठा रहे हैं, वो इस देखिए बहुत सारे लोग देखिए अभी भी मैंने जैसे कहा 230 लोग इनके अलाइज हैं, टोटल इनके नंबर 230 हैं और आज 163 थे, वो भी जैसा मैंने आपको कहा कि ये पकड़ के लाए, वो आए नहीं है, पकड़ के लाए गए हैं जिस तरीके के साथ भी।
वो तो आज सेनेट नेशनल असेंबली में मौजूद थे, चौधरी निसार भी थे, रियाज पीरजादा साहब भी थे।
देखिए फिर दूसरा जमहूरियत को जमहूरियत को देख एक मिनट, जमहूरियत को जिस तरीके के साथ ये कमज़ोर कर रहे हैं, तारीख में ऐसा कभी नहीं
परसेंटेज देखें तो इनके ज़्यादा परसेंटेज में कम थे।
अच्छा, एक और सवाल का जवाब दे दें।
हुआ।
एक धरना हो रहा है फैज़ाबाद के अंदर, दोनों सिटीज़ को उन्होंने मफलूज किया हुआ है, दो हफ्ते से ज़्यादा हो गया है। उसके अंदर खुर्शीद शाह साहब ने कहा है कि जी आप फ़ौज को तलब करें ताकि ये मामला भी हल हो। क्या आप फ़ौज को तलब करने को तैयार हैं राना साहब?
देखिए मैं, मैं आज आज पूरा दिन हम लोग इतना बिजी रहे पार्लियामेंट में, उसके बाद टॉक शोज़ में, बिल्कुल आइडिया नहीं कि आज क्या हो रहा है। अल्लाह करे कि कोई प्रोग्रेस हुई हो, लेकिन फ़ौज को एक टूल है गवर्नमेंट का, एक इदारा है और सिविलियन जो गवर्नमेंट है उसको ये ये एक लॉ में है कि आप उनको जहाँ यूज़ करना चाहें कर सकते हैं मुल्क की बेहतरी के लिए। तो अगर वो वो नौबत आ जाएगी तो मेरा ख्याल कर लेना चाहिए। अभी तो हमें इजाज़त
नहीं, नौबत आ गई है चूंकि पंद्रह दिन से ज़्यादा हो गए अब।
देखिए, मैं समझता हूँ कि अभी शायद वो नौबत नहीं आई और आजकल में कुछ बेहतरी की खबरें मुझे इंडिकेशंस आ रही थी। फ़ौज को आखिरी लम्हे पे इस्तेमाल करना चाहिए और हम तो चाहेंगे कि अगर फ़ौज को इस्तेमाल कर लें, क्योंकि अगर कोई लाहौर जैसा वाक़या हो गया तो हमारी हमारे लिए तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। हमें वो ज़ाहिर है गवर्नमेंट के लिए, गवर्नमेंट को टारगेट होती है, हर कोई कहेगा इन्होंने बंदे मार दिए, ये बंदे मारने वाले लोग हैं, ये इनका काम है बंदे मारना, इस किस्म के इल्ज़ाम लगेंगे।
लाहौर जैसा वाक़या हो गया। हम्म
तो हम इसी चीज़ को अवॉइड कर रहे हैं।
नफीसा साहिबा, इसके ऊपर आप आपका कमेंट चाहूंगी ज़रूर।
देखिए, गवर्नमेंट की ज़िम्मेदारी है और यही बात है कि आज उन्होंने नंबर्स तो दिखा दिए कैसे भी, लेकिन रिट कितनी है हुकूमत की, बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि पंद्रह दिन से वो इनकी अपनी हिकमत अमली है जी।
फौज को तलब करना चाहिए जी,
मैं
और अगर खून खराबा हो गया तो they'll be in a very difficult position, क्योंकि हमारी इतलात है कि उनके पास असला भी है जो प्रोटेस्टर्स हैं।
of course it's their responsibility. देखिए, सारा सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी इस वक्त इस वक्त गवर्नमेंट की है और गवर्नमेंट की रिट जो है अगर वो चैलेंज हो रही है तो इनकी ज़िम्मेदारी है।
डंडों में सरिये डाले हुए हैं।
कैपिटल जो है वो इनके अगर कंट्रोल में नहीं है तो हुक्मरानी ये कैसे करेंगे।
मैं समझता हूँ आज खुर्शीद शाह शाह साहब ने हमें सपोर्ट किया है, उन्होंने हमें स्ट्रेंथन किया है कि अगर फ़ौज को भी बुलाना पड़ता है तो बुला लें। मैं उनका शुक्रिया अदा करता
क्यों नियाज़ी साहब, वक्त आ गया कि फ़ौज को तलब कर लेना चाहिए फैज़ाबाद के अंदर जो एक धरना हो रहा है उसको क्लियर कराने के लिए?
देखिए, इसका मतलब है कि अगर आप फ़ौज को बुलाएंगे तो डेफिनेटली इस बात का सबूत होगा कि गवर्नमेंट जो है वो ख़त्म हो चुकी है, रिट ऑफ the government जो है वो नहीं नहीं रही।
हूँ। फ़ौज गवर्नमेंट का हिस्सा नहीं है।
देखिए है, लेकिन सबसे पहले अगर इस सिविलियन जो इदारे हैं वो फेल हो जाएं तो उसका मतलब तो यही होता है कि आप इस अहल नहीं रहे कि मज़ीद गवर्नमेंट को चला सकें।
हम्म
जब फ्लड आता है, जब फ्लड जब तो फ्लड आता है तो सिविलियन गवर्नमेंट फेल हो जाती है।
तो बेहतर सोलह दिन हो गए हैं, उनकी डिमांड्स हैं, अगर वो डिमांड्स कर रहे हैं कि जी हकायक को सामने लाया जाए और गवर्नमेंट जैसे तो आले शरीफ को बचाने पे लगी हुई है ना, इसके अलावा तो कोई काम नहीं कर रही।
आखिर में नफीसा साहिबा, आप क्या समझती हैं कि क्या अब सेनेट इलेक्शंस मार्च में ही होंगे और इलेक्शंस वक्त पे ही होंगे, या आपको लगता है कि आज जो सूरत हाल बनी है उससे जो मामलात है कुछ बेहतर होंगे, ख़राब होंगे? What do you think?
देखिए, मैं चाहूँगी बहैसियत पार्टी की कारकुन, जमहूरियत जो है हम बिलीव करते हैं, जमहूरियत के लिए स्ट्रगल किया है कि things should go according to schedule, लेकिन इसमें हुकूमत को ज़िम्मेदाराना इस वक्त रेकलेस है। इनका लीडर उठ उठ के जो जिस किस्म की फिर शेर शेर व शायरी हो जाती है और नहीं, इनके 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 बिहेवियर पर डिपेंड करता है कि ये कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से इस वक्त ये नाजुक फेज़ है।
नहीं, मगर सेनेट इलेक्शंस वक्त पे होंगे, मार्च में होंगे?
पाकिस्तान जैसे उन्होंने कहा चार डिक्टेटर्स से गुजर चुका है जिनमें पॉलिटिकल पार्टीज भी गंदी हुई हैं।
मेरा वक्त बहुत कम रह गया, मैं चाहूंगी कि आपसे कोई जवाब आए।
सो जवाब ये है कि Things should go according to schedule, लेकिन गवर्नमेंट जो है उसको ये नाजुक मरहला है, इनको ज़िम्मेदारी से ये छः महीने चलाना है और ट्रांजिशन देना
Government
Last word, लास्ट वर्ड जी।
इनका काम है।
government is run by Shahid Khaqan Abbasi और वो किसी के ऊपर कोई इल्ज़ाम नहीं लगा रहे, अपना काम कर रहे हैं और बेहतरीन काम कर रहे हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया नियाज़ी साहब, राना अफजल साहब, नफीसा शाह साहिबा। तो नाजरीन, हमारी सबकी ये ख्वाहिश है कि जो जमहूरियत का तसलसल है वो चलता रहे और एक फ़र्द को ज़ाहिर है एडवांटेज नहीं होना चाहिए, और हमारी जो हुक्मरान जमात है उनकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो जमहूरियत का तब सोचें जब जमहूरियत को फ़ायदा हो, ना कि किसी एक शख्स को फ़ायदा हो। बहरहाल हम उम्मीद करते हैं कि इलेक्शन भी बर, बर वक्त हों और सेनेट इलेक्शंस भी बर वक्त हों। आज के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।